तो फाइनल वीडियो बात करने वाले हैं कल के दिन कौन सा लेवल होने वाला है इंपॉर्टेंट निफ्टी Bank nifty का, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। देखिए ये निफ्टी का टाइम फ्रेम, चलिए भाई पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम देखने ट्राई करते हैं क्या हुआ है मार्केट में। भाई आज काफ़ी अच्छा देखिए बाइंग यहाँ पे चला हुआ है, ठीक है, काफ़ी अच्छा बाइंग यहाँ पे चला हुआ है। एक ट्रेंड लाइन अगर ड्रॉ करेंगे तो ये देखिए गलत नहीं होगा, ट्रेंड लाइन ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम की मैं बात कर रहा हूँ, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे आप यहाँ पे ट्रेंड लाइन एक ड्रॉ करेंगे, मार्केट इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट जो लेवल चलिए उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है, कौन सा है तो पाँच मिनट टाइम फ्रेम पे इंपॉर्टेंट लेवल की बात करते हैं। तो चलिए यहाँ पर जो लेवल होने वाला है मैं आपको लिख करके बता देता हूँ कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है, जो ब्रेकआउट का। देखिए एक लेवल तो यहाँ पर अगर देखना ट्राई करेंगे भैया तो अट्ठारह हज़ार सात सौ साठ, ठीक है, अट्ठारह हज़ार सात सौ साठ का ये लेवल होने वाला है। उसके बाद में नेक्स्ट लेवल जो आपका था वो आपका लेवल यही है अट्ठारह हज़ार आठ सौ तीस, अट्ठारह हज़ार आठ सौ तीस का लेवल यहाँ पर टारगेट अचीव हुआ है। इसके ऊपर निकलता है तीस को भाई, तो समझिए अट्ठारह हज़ार आठ सौ अस्सी ये लेवल आपको देखने मिलेगा, अट्ठारह हज़ार आठ सौ अस्सी, ठीक है, ये लेवल मिलेगा। बाकी अगर नीचे की बात करूँ भाई तो नीचे आप समझिए सबसे बड़ा जो सपोर्ट यहाँ पे निकल करके आ रहा है वो अट्ठारह हज़ार सात सौ दस, अगर अट्ठारह हज़ार सात सौ का लेवल हम लोग मान सकते हैं, राउंड लेवल की बात करेंगे, ठीक है, तो सात सौ, सात सौ दस ये सबसे बड़ा सपोर्ट यहाँ पे है। तो आज के दिन में अट्ठारह हज़ार सात सौ और सात सौ दस, ठीक है, तो यहाँ पे मैं राउंड लेवल दे रहा हूँ। देखिए ये अब ये जो यहाँ पे लिखा गया है सात सौ, सात सौ दस, इसका मतलब क्या है अभी आपको बता देते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर मैं लाइन ड्रॉ कर दूँ भाई, हॉरिजॉन्टल लाइन एक ड्रॉ कर देते हैं ताकि आप लोग को क्लियर रहे। देखिए मैं लिख देता हूँ वो तो अलग चीज़ है, बाकी इसके बाद में जो ये हॉरिजॉन्टल लाइन है इसको भी देख लिया करिए कि भैया ड्रॉ कर देते हैं, बहुत लोग का कमेंट था सर ड्रॉ कर दिया करिए। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ है आज के दिन में बता दूँ कि मार्केट देखिए यहाँ स्टार्ट हुआ, मार्केट नीचे आया, ठीक है, यहाँ फ्लैग एंड पोल पैटर्न बन करके मार्केट ब्रेकआउट कर दिया, ऊपर चला गया, फिर फ्लैग एंड पोल पैटर्न बन करके मार्केट फिर ऊपर, ठीक है, मतलब दो बार देखिए यहाँ पे फ्लैग एंड पोल पैटर्न चला हुआ है, ठीक है, दोनों बार टारगेट कंप्लीटली टारगेट मिला है। यहाँ पर फिर देखेंगे यहाँ पर दोनों टारगेट मिला है, ठीक है, टारगेट में कोई दिक्कत नहीं है, टारगेट तो मिला है आपको, लेकिन ध्यान रखेंगे अब, ठीक है, अब इसके ऊपर कोई भी कैंडल अगर ब्रेक करती है, ठीक है, फिर आपको ये टारगेट देखने के लिए मिलेगा। अगर यहाँ पे निगेटिव कैंडल तो बन चुका है, मार्केट रीटेस्ट करने नीचे भी आ सकता है। यहाँ पर अगर कोई पॉजिटिव कैंडल बनेगा तो बिल्कुल भाई आप यहाँ बाई कर सकते हैं, छोटा सा स्टॉप करके बाई करेंगे फिर मार्केट ऊपर जाने का पूरा चांस है। अगर इसके नीचे ब्रेक करेगा फिर ये टारगेट, अगर देखिए जो 700 710 अगर एक ही कैंडल उड़ाती है, ठीक है, एक कैंडल, इतना ध्यान रखना यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, एक ही कैंडल अगर उड़ा देती है ये दोनों लेवल को, मतलब 700 710 का, तो समझिए आराम से फिर नीचे जो रिटेस्ट भाई करने के लिए जाएगा यहाँ पे 640, ठीक है, अट्ठारह का ये लेवल आप ध्यान रखेंगे। मार्केट यहाँ तक आने का पूरा भाई इसको क्षमता है, नीचे यहाँ तक आ सकती है, ठीक है। ये तो चीज़ यहाँ पे लेवल की बात हो गई, इतना लेवल आप लिख लेंगे, आप ध्यान दे देंगे अपने लेवल पे। चलिए अब बात करते हैं, देखिए ट्रेंड लाइन कौन सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कौन सा ट्रेंड लाइन जो है इंपॉर्टेंट है। देखिए अभी मैं आपको बता दूं, ट्रेंड लाइन देखिए, एक ट्रेंड लाइन ये ड्रॉ करेंगे ऐसे करके, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मार्केट जब तक इसके ऊपर है तो क्या करना है आपको, इतना ध्यान रखना। देखिए मार्केट इसके ऊपर यहाँ से फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, मतलब फिर ऊपर, फिर यहाँ से नीचे आ सकती है, ठीक है। जैसे ही यहाँ पर पॉजिटिव कैंडल बनाएगा फिर आप बाई करेंगे, छोटा सा स्टॉप रख करके फिर यहाँ से market one two one one two आराम जा सकते हैं। अगर इसको ब्रेक करती है फिर नीचे का जो लेवल आपको बताया गया वो सारा लेवल यहाँ पे नीचे आपको दिखा सकता है इसको ब्रेक करने के बाद, ठीक है। ये कहीं लेकिन इंपॉर्टेंट देखिए, मजबूत कैंडल अगर ब्रेक करेगा इसको, ठीक है, तब आप नीचे के लिए जा सकते हैं। लेकिन आज के दिन भाई बहुत अच्छा समझिए कि जो यहाँ पर एक पैटर्न देखिए, फ्लैग पोल पैटर्न एक ये वाला देखेंगे तो ये भी अच्छा चला हुआ है, टारगेट मिला है। और भाई ये वाला भी काफ़ी अच्छा चला है, यहाँ पर भी टारगेट आपको समझिए कि करीब करीब पूरा देखने के लिए मिला। देखिए जो पैटर्न सिखाया जाता है भैया वो पैटर्न ध्यान से देखा करिए, आपको समझ में आ जाएगा। मैं बार बार चिल्लाता हूँ कि प्राइस एक्शन से बेस्ट कुछ भी नहीं है, आपको सिर्फ इतना चार्ट मतलब देख करके पता चल जाएगा कहाँ पर बायर है, कहाँ पर सेलर है, ये सारी चीज़ें मैं हमेशा बोलता हूँ देखा करिए। तो बस प्राइस एक्शन में यही सारी चीज़ें देखना पड़ता है। और यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट जो हुआ है, ठीक है, यहाँ पर देखिए ये ब्रेकआउट हुआ है, यहाँ पर अच्छा खासा ब्रेकआउट, फिर यहाँ पर भी ब्रेकआउट हुआ है, ये ब्रेकआउट भी काफ़ी अच्छे ब्रेकआउट हुए हैं। इसको भी जो भाई अगर कंसीडर किया होगा तो यहाँ पर भी समझिए अच्छा खासा यहाँ पर पैसा बना होगा। तो चलिए भाई ये निफ्टी का चीज़ हो गया, लेकिन यहाँ पर आप ट्रेंड लाइन कल के दिन ड्रॉ करके रखेंगे, मार्केट जैसे इसके ऊपर रहेगा आपको क्या करना है, सेल नहीं करना है, बाई के बारे में सोचना है बस। जब जब यहाँ पे सपोर्ट लेगा तब तब बाई कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं भैया Bank nifty के ऊपर, ठीक है। निफ्टी का पूरा सिस्टम यहाँ पे हो गया। तो अब Bank nifty में बात करते हैं भैया, चलिए थोड़ा पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे चलने के बात करते हैं। देखिए यार काफ़ी खतरनाक है यार, अब Bank nifty में आज क्या ही बोले भाई, आज तो पैसा ही पैसा छपा है यहाँ पे, ठीक है। जो लोग थोड़ा जाने होंगे देखे होंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, मैंने एक चीज़ क्लियरली देखिए डब्लू पैटर्न यहाँ पे चला हुआ है, थोड़ा सा यहाँ पे देखेंगे ना, यहाँ से करेंगे नीचे, देखो ये डब्लू पैटर्न यहाँ पे दिख रहा है क्लियरली कि यहाँ पे डब्लू पैटर्न चला हुआ है, ठीक है। एक पैटर्न ये भी कंसीडर कर सकते हैं कि डब्लू पैटर्न चला हुआ है, एक पैटर्न और कौन सा देखिए यहाँ पर फ्री ट्रेड हुआ है, ठीक है, यहाँ से ऊपर, फिर यहाँ पे क्या हुआ देखिए यहाँ पर फ्लैग एंड पोल पैटर्न, ठीक है, ये भी कंप्लीटली अपना टारगेट मतलब करीब करीब दिया हुआ है, ठीक है। ये दो पैटर्न यहाँ पे दिख रहा है कौन से, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में Bank nifty में फ्यूचर की मैं चार्ट की बात कर रहा हूँ, क्योंकि हम फ्यूचर में काम करते हैं तो फ्यूचर का देखिए एक ब्रेकआउट यहाँ पे आ गया, मार्केट ऊपर चला गया, एक ब्रेकआउट यहाँ पे आ गया, मार्केट ऊपर चला गया, दो ब्रेकआउट यहाँ पर कंसीडर आप कर सकते थे। पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम और पाँच मिनट टाइम फ्रेम दोनों की बात करते हैं। चलिए अब बात करते हैं लेवल कल के दिन कौन से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इंपॉर्टेंट लेवल बहुत ही ज़्यादा जरूरी है आपको समझना, आपको देखना।
तो चलो भाई यहाँ पर भी देखे, अगर देखेंगे ना एक छोटा सा देखिए यार काफ़ी अच्छा समझिए यहाँ पर मैंने भी एंट्री बना था, आप सभी को पता होगा। तो यहाँ पर देखिए एंट्री बनाने का कारण यही है, बस इतना चीज़ समझिए यहाँ पर। और देखिए ये फ्लैग एंड पोल पैटर्न ये भी ये भी सारा मैंने कवर किया हुआ है अपने अकाउंट में भाई। आज काफ़ी अच्छा पैसा दिया है Bank nifty सच बता रहे हैं, काफ़ी अच्छा पैसा यहाँ पर मिला हुआ है। तो जो लेवल होने वाला है, चलिए भाई अब लेवल की बात करते हैं फटाफट, ठीक है। लेवल की बात करेंगे, देखिए एक यहाँ पे जो सबसे अच्छा ब्रेकआउट मिला है, ठीक है, ये यहाँ पे तिरालीस हज़ार आठ सौ पचास, तिरालीस हज़ार आठ सौ पचास। कल के दिन इस लेवल पे आपका निगाह होना चाहिए, मार्केट जब तक इस लेवल के ऊपर है तब तक बुलिश से कोई दिक्कत नहीं होने वाला, ठीक है। और देखिए यहाँ पर ना चवालीस हज़ार एक सौ पचास यही टारगेट था और आ गया चवालीस हज़ार एक सौ पचास। अब इसके ऊपर जब मार्केट निकलेगा, ठीक है, इतना ध्यान रखना, जब इसके ऊपर मार्केट निकलेगा फिर आपका अगला जो टारगेट होने वाला है भाई, वो टारगेट आपका होने वाला है यहाँ पे 250 का, चौवालीस हज़ार दो सौ पचास का टारगेट यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा आपको। फिर अगर इसके नीचे अगर आएंगे भाई तो फिर नीचे यहाँ पे आपको देखने तिरालीस हज़ार सात सौ का लेवल यहाँ पे सबसे बड़ा सपोर्ट है ये, तिरालीस हज़ार सात सौ का सपोर्ट यहाँ पे आपको। ये देखिए ये लेवल कल के दिन ना ये बड़े लेवल हैं, इसको ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट लेवल होने वाले हैं। तो निगाह इस पे बैठा के रखना, काफ़ी अच्छा आपको टारगेट मिल सकता है कल के दिन में। और मार्केट वैसे बुलिश ही है, ठीक है, मार्केट बुलिश दिख रहा है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बुलिश दिख रहा है यहाँ पे मार्केट। तो ये लेवल होने वाला है। यहाँ पर एक छोटा सा अगर हर्डल बनाएंगे भाई तो यहाँ पर ब्रेकआउट मान सकते हैं। तो ये चवालीस हज़ार का जो लेवल है ना, ये भी देखिए सपोर्ट है, ठीक है, यहाँ पर चवालीस हज़ार ये एक सपोर्ट है। इस सपोर्ट को ध्यान रखना, मार्केट जब तक इसके ऊपर है ना कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट ऊपर जाने का पूरा का पूरा चांस है यहाँ से। अगर इसके भी ऊपर देखिए, अब एक चीज़ बता देते हैं हम, अगर यहाँ पे मार्केट निगेटिव करने बना दिया, यहाँ तक आप सेल कर सकते हैं। यहाँ आके सपोर्ट लेगा चवालीस हज़ार जो कि राउंड लेवल है, तो भाई यहाँ पर आप बाई कर लेना, one is to one, one is to आराम से मिलेगा आपको। ये लेवल भी दिख सकता है, ठीक है। अगर इसके ऊपर निकलता फिर ये लेवल, अगर इसके ऊपर निकलता है भाई समझिए फिर चवालीस हज़ार ना तीन सौ साठ, ठीक है, ये भी चवालीस हज़ार तीन सौ साठ, यहाँ पर जो लेवल ये है यहाँ तक मार्केट बिल्कुल जाएगा, इसमें कोई दोरा नहीं है, ठीक है। चवालीस तीन सौ साठ का जो लेवल इसको आप मार्केट में दे सकते हैं। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे आपको मैं बता दूं, देखिए यहाँ पर इतना बाइंग हो चुका है ना, तो चलिए ये लेवल आप देख लीजिए, उसके बाद मैं आपको बता दूँ कौन सा ट्रेंड लाइन इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो ट्रेंड लाइन देखिए, ट्रेंड लाइन बहुत ही समझिए कि बेस्ट चीज़ होती है भाई, मैं हमेशा बोलता हूँ ट्रेंड लाइन आप लोग ड्रॉ करके रखा करिए, काफ़ी अच्छा समझिए आपको वहाँ पे नॉलेज मिलता होगा ट्रेंड लाइन पे। ट्रेंड लाइन में देखिए मार्केट क्या है, अप ट्रेंड में है, ठीक है, मार्केट क्या है, अप ट्रेंड में है। ऐसे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे, एक ट्रेंड लाइन ऐसे ही आपको ड्रॉ करना है। ये देखिए रियल ट्रेंड लाइन है, एक ट्रेंड लाइन तो आप ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे कर ड्रॉ कर सकते हैं।
तो देखिए यहाँ पर आप ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए क्या होगा, यहाँ पे मार्केट यहाँ से नीचे आता है, यहाँ पे सपोर्ट लेगा, ठीक है, जो कि चौवालीस हज़ार का आपका राउंड लेवल है, यहाँ पे सपोर्ट लेगा, मार्केट क्या यहाँ से बाउंस करके ऊपर जाएगा। अगर कोई कैंडल यहाँ पे ब्रेक करती है तब तो भैया समझिए फिर इस ट्रेंड लाइन को देख लेना, बाकी नीचे का जो लेवल है वो आपको रिटेस्ट करता हुआ मार्केट दिखेगा। अगर इसके ऊपर निकलता है, ठीक है, मैंने पहले बोला इसके ऊपर निकलता है, फिर जो ऊपर का लेवल दिया गया है वहाँ पर आप प्ले कर सकते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट जो है ना, ये देखिए ट्रेंड लाइन, ये वाला ट्रेंड लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इस पर ज़्यादा निगाह होना चाहिए। जब भी मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेगा तब आप बाई करेंगे, मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है। जो ट्रेंड लाइन है, जब मार्केट यहाँ के सपोर्ट लेगा, पॉजिटिव कैंडल, देखिए पॉजिटिव कैंडल बनाने के बाद ही आपको जाना है। ये नहीं कि सर कोई भी कैंडल देख लिया आप चले जाए, ऐसा गलती मत करना भाई। पॉजिटिव कैंडल बनेगा, आप यहाँ बाई करेंगे, मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है। जितने सारे लेवल था मैंने आपके सामने कंसीडर कर दिया है, जो ब्रेकआउट हुआ है, जो फ्लैग एंड पैटर्न चला है, सारा सारा चीज़ भाई यहाँ मैं लर्निंग आपको बताता हूँ। आज तो वीडियो अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो लाइक कर दीजिए। फिर मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में।